Dear student, welcome to my channel science and maths academy. आज class 9 के chapter 13 का 13.2 एक्सरसाइज हम कंटिन्यू करेंगे। इससे पहले हमने क्वेश्चन नंबर 4 तक कंप्लीट कर लिया था। इन दिस वीडियो हम क्वेश्चन नंबर 5 से स्टार्ट करेंगे। और ये जो, अ, 13.2 जो हमारा एक्सरसाइज है ये टोटली सिलेंडर पे रिलेटेड है, तो सिलेंडर का बेसिक जानना भी बहुत जरूरी है। तो <clears throat> लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वो वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं। But before starting the video, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए science and maths academy को, और साथ में जो वो बेल आइकन गिवन है उसे भी जरूर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जो भी, अ, मेरे चैनल से न्यू अपडेट होगी उसका नोटिफिकेशन आप तक बहुत जल्द पहुंच सके। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले हम देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर 5 में क्या है। ये क्वेश्चन को पहले हम ध्यान से समझेंगे। Here a cylindrical pillar is 50 centimeter in diameter. कोई पिलर है सिलिंड्रिकल पिलर और उसका डायमीटर हमें 50 सेंटीमीटर गिवन है एंड 3.5 मीटर इन हाइट, और उसकी हाइट गिवन है 3.5 मीटर। ध्यान दो, हमेशा मैंने कहा है कि आप जो भी डायमेंशन गिवन है उसकी यूनिट पे जरूर ध्यान दीजिएगा, क्योंकि अगर यहाँ मीटर है और यहाँ सेंटीमीटर है तो हमें इस सेंटीमीटर को या तो मीटर में चेंज करना पड़ेगा या मीटर को सेंटीमीटर में, दोनों को सेम करना जरूरी है यूनिट। तो हमें यहाँ डायमीटर और हाइट गिवन है। Find the cost of painting the curve surface area. Simple यहाँ पे लिखा हुआ है curve surface area of the pillar at the rate of, uh, rupees 12.50 पर मीटर स्क्वायर, मतलब एक मीटर स्क्वायर में 12.50 लगता है, तो टोटल कर्व Surface Area जो आएगा उसका कितना कॉस्ट लगेगा उसको पेंट करने में। तो सिंपल हमारे डायमीटर गिवन है तो हम डायमीटर से रेडियस निकाल लेंगे। रेडियस निकालने के बाद ये सेंटीमीटर में है तो उसको मीटर में कन्वर्ट करेंगे। एच गिवन ही है, फिर हम कर्व Surface Area का फॉर्मूला लगा के और वो पिलर का कर्व Surface Area निकाल लेंगे और जो एरिया आएगा उसको 12.50 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कॉस्ट आ जाएगा सिंपल। तो इसे हम चलिए बनाते हैं क्वेश्चन को। फर्स्टली किसी भी क्वेश्चन में क्या गिवन है वो पहले हमें पॉइंट आउट करना पड़ता है। तो diameter is 50 centimetre and, uh, height is, height हमें क्या गिवन है, हाइट गिवन है 3.5 मीटर। तो डायमीटर हमारा 50 सेंटीमीटर है तो रेडियस कितना हो जाएगा 50 बाई 2, इट मीन्स 25 सेंटीमीटर। और ये जो 25 सेंटीमीटर हमारा रेडियस गिवन है इसको हम मीटर में कन्वर्ट करेंगे तो हम क्या लिख सकते हैं 25 बाई 100 मीटर, इट मीन्स 0.25 मीटर। अब हम क्या करेंगे तो हम उस पिलर का कर्व Surface Area निकालेंगे। तो curve surface area of pillar हमें फॉर्मूला पता है क्या होता है सिलेंडर का, 2 पाई आर एच, और वैल्यू पुट कर देते हैं two into twenty two by seven into R is 0.25 and height is 3.5। अब हम इसे कैलकुलेट करेंगे तो कैलकुलेट करने के लिए यहाँ 10 हो गया और ये ऐसे 5 से गया, ये 2 से गया और ये 2 गया, तो टोटल हमारे पास कितना बच गया 22 इंटू 0.25।
अगेन हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा कर्व Surface Area आ जाएगा। Therefore the answer is 5.5 metre square. ये हमारा 5.5 मीटर स्क्वायर हमारा क्या आ गया, कर्व Surface Area. अब हमसे पूछा जा रहा है कि कॉस्ट, तो हम जानते हैं हमें गिवन है कि नाउ कॉस्ट ऑफ पेंटिंग, ये लिखेंगे हम कि cost of painting, painting of the pillar पर मीटर स्क्वायर कितना गिवन है, रुपीज 12.50 ये गिवन है। तो देयरफॉर हमें total cost of painting find करना है। तो कॉस्ट ऑफ पेंटिंग इज हम लिखेंगे 5.5 मीटर स्क्वायर जो आया तो उसको 5.5 को हम 12.50 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा आंसर हो जाएगा six rupees sixty eight point seven five answer. Easy है, ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो गया। तो अब हम क्वेश्चन नंबर 6 जो है हमारा ये इसी, अ, एक्सरसाइज का उसको एक बार देखेंगे। आई होप आपको ये क्वेश्चन नंबर 5 काफी इजी है, क्लियर हुआ होगा। तो now move for the next question. यहाँ हमारा क्वेश्चन नंबर 6 जो है उसमें गिवन है कि curved surface area of a right circular cylinder is 4.4 metre square, मतलब कर्व्ड Surface Area हमें सिलेंडर का गिवन है। Now if the radius of the base is cylinder is 0.7 meter, find its height. Simple, आपको कर्व Surface Area गिवन है, रेडियस गिवन है, तो आप हाइट इजीली निकाल सकते हो 2 पाई आर एच से। फिर भी इसे हम एक बार सॉल्व कर देते हैं, काफी इजी क्वेश्चन है। फर्स्टली व्हाट इज गिवन वो हमें लिखना पड़ेगा। तो हियर हमें गिवन है, हमें हाइट निकालना है, radius is given 0.7 metre and C S A curve surface area is given कितना है 4.4 मीटर स्क्वायर। तो हम जानते हैं कर्व Surface Area क्या होता है, 2 पाई आर एच, फॉर्मूला हम जानते हैं इज इक्वल टू 4.4। तो अब हम पुट करेंगे 2 इंटू ट्वेंटी टू बाई सेवन, आर कितना है 0.7 और एच तो हमें फाइंड ही करना है। अब हम एच को क्या करेंगे, ये, ये जो टर्म है इधर लेके जाएँगे 4.4 इंटू सेवन और नीचे हमारा हो जाएगा 2 इंटू ट्वेंटी टू इंटू 0.7। अब हम इसे कैलकुलेट करेंगे तो कैलकुलेट करने के लिए डेसिमल हटेगा तो यहाँ 10 आ जाएगा और ये सेवन सेवन क्रॉस हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे भी ये कट के यहाँ पे 10 आएगा, 10 10 कैंसिल, आप करके देखना ये आपका इजीली बन जाएगा। तो यहाँ हमने पूरी तरह से ये काट दिया है तो हमारा हाइट सिंपली क्या आ रहा है 1 मीटर, और यही हाइट हमें निकालना था। क्लियर हो गया, बहुत इजी क्वेश्चन है, आपको समझ में भी आ गया होगा। Now move for the next question. Question number 7 is, Here the inner diameter of a circular well is, कोई कुआं है उसका जो डायमीटर है अंदर का वो कितना दिया हुआ है, 3.5 metre and it is 10 metre deep, और उसकी हाइट जो है डीप यहाँ पे दिया हुआ है, इट मीन्स वो हाइट है, तो हाइट इज 10 मीटर। तो find its inner curve surface area, easily निकाल लोगे। And if the cost of plastering, उसके अंदर प्लास्टर किया जा रहा है, this curve surface area at the rate of 40 rupees per metre square. काफी इजी क्वेश्चन है, जैसे हमने क्वेश्चन नंबर फिफ्थ बनाया सेम वही क्वेश्चन है, उसी तरह से हम इसे बनाएंगे। चलिए इसे बनाते हैं। फर्स्टली व्हाट इज गिवन, ये हमें लिखना होगा। तो यहाँ पे हमारा diameter, inner diameter is given 3.5 metre. Radius आप निकाल लोगे, रेडियस क्या हो जाएगा 3.5 बाई 2 मीटर, ये रहने देते हैं। हाइट कितना गिवन है, हाइट इज, हाइट हमें गिवन है 10 मीटर, ठीक है, 10 मीटर डीप जो है। तो अब हमें क्या निकालना है, पहला है इसमें कि its inner curve surface area, inner नहीं लिख रही हूं इसलिए क्योंकि इनर ही दिया हुआ है। तो C S A of well is equal to 2 pi r h. Now put the value 2 into 22 by 7 into 3.2 by 2, 3.5 by 2 और h is 10, ये हमने लिख दिया। अब हम इसे कैलकुलेट करेंगे, ये डेसिमल हटेगा, यहाँ नीचे 10 कर देते हैं, 10 10 कैंसिल, 2 2 कैंसिल, ये 7 से चला जाएगा 5। तो हमारा जो, अ, कर्व Surface Area है दैट इज 110 मीटर स्क्वायर। अब सेकंड में हमसे पूछ रहा है कि कॉस्ट ऑफ प्लास्टरिंग, तो हमें गिवन है, गिवन क्या है कि कॉस्ट ऑफ प्लास्टरिंग, ये लिखना होगा हमें कि cost of plastering per metre square, per metre square is equal to कितना गिवन है, rupees 40। It is given that the cost of plastering per meter square is rupees 40 और यहाँ हमारा 110 मीटर स्क्वायर इसका CSA आया है, तो देयरफॉर हम इजीली यहाँ पे लिख देंगे कि कॉस्ट ऑफ प्लास्टरिंग जितना हमारा वो, अ, गिवन है, ये मतलब अभी हमने फाइंड किया 110 मीटर स्क्वायर, उसका हमारा कितना हो जाएगा 110 इंटू 40, तो हमारा आंसर आ जाएगा रुपीज 4400। ये क्लियर हो गया, यहाँ पे यही हमारा आंसर हो गया। तो जैसे क्वेश्चन नंबर फिफ्थ था वैसे ही क्वेश्चन नंबर 7 था, बहुत इजी क्वेश्चन है। और इससे आगे हमारा क्वेश्चन नंबर 8 से फिर से कंटिन्यू होगा और वो हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। तो आई होप आपको ये सारे क्वेश्चन क्लियर हो गए होंगे, और क्लियर हो गए हैं तो ठीक है, अदरवाइज अगर कोई भी आपको क्वेरी रहती है तो आप, अ, कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करो, मैं डेफिनेटली आपको रिप्लाई करूंगी। और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और फिर again, uh, uh, it is my humble request, please subscribe कीजिए मेरे चैनल को। Thank you, thanks for watching.